नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका अपने YouTube channel target study 2.0 में। और आज हम बात करेंगे केवल रीट की। रीट एग्ज़ाम 25 अप्रैल 2021 को होने वाला है और उसकी तैयारी की जो रणनीति है, अभी तक जिन लोगों ने बना ली या जो पहले से तैयारी कर रहे हैं वो तो कंटिन्यू जारी रखेंगे, लेकिन कुछ विद्यार्थी ऐसे भी हैं जो अब जाकर एग्ज़ाम की तैयारी करने के मूड में आए हैं, क्योंकि अब नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। तो नोटिफिकेशन जारी होने के बाद जो तैयारी कर रहे हैं, यदि ऐसे अभ्यर्थी है तो ये वीडियो भी सिर्फ आपके लिए है। और कुछ ही समय में आप रीट के जो भी कॉन्सेप्ट हैं, जो भी पाठ्यक्रम में जो भी टॉपिक्स हैं, उनको आप बहुत जल्दी याद कर सकते हैं। मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि पिछले जो भी पे, पेपर हुए हैं उनमें कौन-कौन से टॉपिक्स से कौन-कौन से प्रश्न और कब कब प्रश्न पूछे गए हैं, उन्हीं प्रश्नों की हम चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले यदि भी आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर दे, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दे, जिससे जो भी नए अपडेट्स चैनल पर होते हैं, नए अपडेट्स होते हैं, नए वीडियोज़ डाले जाते हैं, उनके नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए और लाइव क्लास में आप आसानी से ज्वाइन हो सके, समय से ज्वाइन हो सके। तो अभी तक नहीं किया है आपने सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को दबा दे ताकि नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए हम क्लास में चलते हैं। तो चलिए बात करते हैं विगत दो वैकेंसियों में अपने संस्कृत भाषा से जो भी संस्कृत भाषा चुनने वाले हैं, चाहे वो लेवल फर्स्ट में हो, लेवल सेकंड में हो, भाषा फर्स्ट के रूप में चुने या भाषा सेकंड के रूप में चुने, तो विगत दो जो वैकेंसियाँ निकल चुकी है रीट की, एक तो 2016 वाली और एक 2018 वाली, दोनों की बात करेंगे तो दोनों में जो प्रश्न पूछे गए थे पहले उनकी बात करेंगे, फिर आने वाले जो नया syllabus आज अप, आज अपना नया syllabus आया है उसकी बात करेंगे। तो पहले तो इसकी चर्चा करते हैं कि पहले प्रश्न पूछे कहाँ से गए थे। तो मैं आपको बताऊं, पांच प्रश्न तो यहाँ से पूछे गए थे, यानी अपठित गद्यांश से ले से पांच प्रश्न पूछे गए थे। वो पांच प्रश्न कैसे पूछे गए थे? एक प्रश्न तो पूछा गया था समास विग्रह, यानी समास से एक प्रश्न यहाँ पूछा गया था। दूसरा प्रश्न की बात करें तो दूसरा प्रश्न पूछा गया था संधि से। तीसरा प्रश्न जो है पूछा गया था वाच्य परिवर्तन।
चौथा प्रश्न जो पूछा गया था वो विभक्ति और लकार से पूछा गया था, विभक्ति में लकार पूछा गया था। और पांचवा प्रश्न जो पूछा गया था वो है विशेषण से संबंधित। विशेषण से संबंधित प्रश्न पूछे गए थे और ये पांच तरह के प्रश्न अपठित गद्यांश में से पूछे गए थे। यानी इन पांच प्रश्नों में से यहां से पांच प्रश्न पूछे गए थे। बात करें सेकंड, तो यहां से भी पांच प्रश्न पूछे गए हैं। यहाँ थोड़ा सा समस्या ये आती है कि भाषा फर्स्ट कौन सी चुने और भाषा सेकंड कौन सी चुने, क्योंकि भाषा फर्स्ट में तो ये दोनों अपठित गद्यांश ही पूछे जाते हैं। ये भी गद्यांश होता है, ये भी गद्यांश होता है, लेकिन जो भाषा सेकंड के रूप में चुनते हैं उनके लिए ये प्रश्न गद्यांश की जगह क्या बन जाता है, श्लोक बन जाता है और एक श्लोक में से प्रश्न पूछे जाते हैं। और निश्चित है जब श्लोक में से प्रश्न पूछा जाएगा तो इनमें से प्रश्न तो पूछे जाएंगे, समास से पूछ ले, संधि से पूछ ले, वाच्य परिवर्तन से पूछ ले, विभक्ति पूछ ले, सर्वनाम पूछ ले, लेकिन इनके अतिरिक्त अलंकार और छंदों के प्रश्न भी यहाँ से बनते हैं। यानी छंद से संबंधित एक प्रश्न यहाँ पर पूछा गया था। ठीक है, तो पांच प्रश्न तो यहाँ से पूछे गए, पांच प्रश्न यहाँ से पूछे गए। और प्रश्न कहाँ से बनते हैं? पांचों इन्हीं में से बनते हैं। ये पांच प्रश्न यहीं से आपको मिलेंगे, यानी दस प्रश्न आपको इन्हीं विषय में से यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। और दस प्रश्न यहीं से पूछे गए थे। और बात करें संस्कृत भाषा शिक्षण की, तो यहाँ से पूछे जाएंगे आपके पंद्रह प्रश्न। पंद्रह प्रश्न यहाँ से पूछे जाएंगे। और भाषा शिक्षण जिसका अच्छा है, निश्चित है वो भाषा शिक्षण के पूरे पंद्रह में से पंद्रह प्रश्न सही करेगा। और भाषा शिक्षण पढ़ते कैसे हैं मैं आपको आने वाले वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि यहाँ पर हमारा केवल चर्चा करना यही है कि विगत जो प्रश्न पूछे जा रहे हैं वो कहाँ से पूछे जा रहे हैं और आपको कौन से टॉपिक को लेकर करना है, क्योंकि समास में से सबसे ज़्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं और विभक्ति में से सर्वाधिक प्रश्न पूछे जाते हैं। ये दोनों टॉपिक ऐसे हैं जहाँ से सर्वाधिक प्रश्न पूछे गए हैं अभी तक। वाच्य परिवर्तन का एक प्रश्न पेपर में आता है और विशेषण विशेष संबंधित एक प्रश्न इसमें पूछा गया और एक प्रश्न इसमें आ गया, तो दो प्रश्न ये आ जाते हैं अपने, ठीक है ना। तो दस प्रश्न आपको केवल इन्हीं टॉपिक्स में से पूछे जाएंगे। दस प्रश्न पठित गद्यांश के आधार पर, अपठित गद्यांश के आधार पर दो गद्यांश पूछे जाएंगे। जो लेवल फर्स्ट के रूप में संस्कृत को चुन रहे हैं, भाषा फर्स्ट के रूप में संस्कृत को चुन रहे हैं, और जो भाषा सेकंड के रूप में संस्कृत को चुन रहे हैं, उनका सामना श्लोक से भी होगा। यानी अपठित पद्यांश में से भी आपको प्रश्नों के सम आंसर देने।
ये तो बात हो गई अपठित गद्यांश की, यानी दस प्रश्न आपको अपठित गद्यांश और पद्यांश में से देने हैं। फिर बात करते हैं हम संस्कृत भाषा शिक्षण की। संस्कृत भाषा शिक्षण में पंद्रह प्रश्न यानी पंद्रह अंक के आपसे पूछे जाएंगे और वो प्रश्न कहाँ से पूछे जाएंगे? वो प्रश्न पूछे जाएंगे संस्कृत भाषा कौशल, यानी संस्कृत में जो भाषा कौशल है, श्रवण, संभाषणम, इधर से हम बात करें तो पठनम, इधर से लेखनम, इन चारों भाषा कौशलों में से कौशलों में से एक प्रश्न निश्चित ही पूछा जाता है। और आपको याद भी होना चाहिए कि भाषा कौशल का क्रम भी आपको याद रखना है, क्योंकि बहुत सारे प्रश्न क्रम पर ही पूछे गए हैं कि भाषा कौशल के जो क्रम होते हैं वो किस क्रम में होते हैं, वो आपसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं। इसके अलावा प्रश्न पूछे जाते हैं मूल्यांकन से आधारित, मूल्यांकन के प्रकार, मूल्यांकन में कौन-कौन से प्रश्न पूछे जाते हैं, उपचारात्मक, निदानात्मक उपचार संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। इसके अलावा भाषा शिक्षण के सिद्धांत और विधियां आपसे पूछे जाती है। ये सारे मिलाकर आपको पंद्रह प्रश्न यहाँ से पूछे जाएंगे। पंद्रह, दस, पच्चीस हो गए। अब पांच प्रश्न कहाँ से पूछे जाएंगे? अब पांच प्रश्न पूछे गए थे आपको, सीधे सीधे यहीं से पूछे गए थे। मैंने कहा कारक और विभक्ति से ज़्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं, क्योंकि वही प्रश्न यहाँ से भी पूछा जाता है। एक प्रश्न, दो प्रश्न तो वहाँ से पूछे गए, एक प्रश्न यहाँ से, यानी कारक के सर्वाधिक तीन प्रश्न पूछे जाते हैं अभी तक। हर पेपर में तीन प्रश्न कारक से संबंधित होते हैं, दो प्रश्न लकार से संबंधित होते हैं, लकार के भी इनमें भी पूछ लिया जाता है और लकार का एक प्रश्न एक्स्ट्रा पूछा जाता है। संधि के प्रश्न कभी भी पूछे जा सकते हैं, लेकिन संधि के प्रश्न पूछा जाता है। अभी तक ऐसा नहीं हुआ कि संधि का एक भी प्रश्न न पूछा गया हो। एक प्रश्न संधि का निश्चित रूप से भाषा लेव फर्स्ट या भाषा सेकंड दोनों में होता है और समास का भी एक प्रश्न होता है। तो ये बात मान के चले कि पांच प्रश्न यहाँ से पूछे जा रहे हैं, इनके अतिरिक्त पाँच दस प्रश्न तो इसमें से पूछे जाते हैं, इसके अलावा पंद्रह प्रश्न ये पूछे गए हैं। ये तो थी अभी तक। अभी तक हमने संस्कृत में जो भी पेपर का विश्लेषण किया उनमें ये तीस प्रश्न यहीं से पूछे गए, ठीक है ना। इसके बाद बात करें नए टॉपिक की, नए syllabus की, तो नए syllabus में आपके लिए कुछ टॉपिक्स जो पहले थे लेकिन भाषा सेकंड के रूप में आपको चुने जाने पर ही वो मिलते थे, लेकिन अब जब भाषा फर्स्ट चुनो या सेकंड चुनो आपको पूरे टॉपिक्स मिलेंगे। केवल बात वही है गद्यांश और पद्यांश की। यदि आप भाषा फर्स्ट के रूप में संस्कृत को चुनते हैं तो आपको केवल दो अपठित गद्यांश अपठित गद्यांश में से आपको प्रश्नों को निकालना है।
दो मिलेंगे।
पांच पांच प्रश्न दोनों में होंगे, ये भी पांच प्रश्न यहाँ से, पांच प्रश्न यहाँ से, और दोनों को आप विश्लेषण करके आपको इन प्रश्नों के उत्तर देने। वो प्रश्न कहाँ कहाँ से पूछे जा सकते हैं? समास से पूछे जा सकते हैं, संधि से पूछे जा सकते हैं, वाच्य परिवर्तन से पूछे जा सकते हैं, विशेषण से पूछे जा सकते हैं, सर्वनाम से, और दो प्रश्न नए जुड़े हैं, विलोम पद और पर्यायवाची पदों से भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं। बात करें तो संस्कृत भाषा शिक्षण टॉपिक बिल्कुल सेम पहले जैसे होते थे वैसे ही अब इस बार भी पूछा गया है, लेकिन उसमें एक नया संशोधन किया गया है। भाषा शिक्षण में जो भी प्रश्न पूछे जाएंगे वह विवरणात्मक पूछे जाएंगे। विधियों के जो प्रश्न होते हैं वो कम होते हैं और परिभाषाओं से संबंधित प्रश्न ज़्यादा पूछे जाएंगे। उदाहरणों द्वारा आपके प्रश्न ज़्यादा पूछे जाएंगे, क्योंकि अब तक जो प्रश्न पूछे गए थे वो आपको कौशल संबंधित पूछ ले, मूल्यांकन संबंधित पूछ ले। कुछ प्रश्न ऐसे होते थे जो परिभाषाओं के द्वारा बनाए जाते थे या उदाहरण के द्वारा बनाए जाते, लेकिन इस बार आपको सबसे ज़्यादा प्रश्न उदाहरण और परिभाषाओं से संबंधित मिलने की संभावना है। दूसरी बात करें तो एक टॉपिक और जुड़ा है नया, राजस्थान के साहित्यकारों का संस्कृत भाषा में क्या योगदान रहा है। अब तक का वर्तमान भी पूछे जा सकते हैं या अभी तक जितने भी योगदान रहे हैं, यानी संस्कृत साहित्य में हमने राजस्थान को भी पढ़ना होगा। अभी तक बड़े लेवल के जो एग्जाम होते थे फर्स्ट ग्रेड, उन्हीं में पूछे जाते थे आधुनिक साहित्यकारों का योगदान, वो भी संपूर्ण। लेकिन अब हम पढ़ेंगे राजस्थान के साहित्यकारों का संस्कृत भाषा में क्या योगदान रहा। उसके लिए मैं आपको एक बुक्स पर बुक बताऊंगा, उसको आप पढ़ सकते हो। उसके अलावा आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे वही संस्कृत भाषा शिक्षण के, यानी तीस प्रश्न हमें पूछे जाने। इन तीस प्रश्नों के आधार पर ही हमारा मूल्यांकन होगा और तीस प्रश्नों में से मान के चलिए यदि आप कंटिन्यू हमारी क्लास ज्वाइन करते हैं तो आपके अट्ठाईस प्लस मैं दावे से कहता हूँ आप प्राप्त कर लोगे। लेकिन वो कब करोगे? जब आप कंटिन्यू हमारे साथ जुड़ोगे। और।